नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे घरब आवस्ता के दोरान कुछ समाने लक्षनों के बारे में जब आप घरवती होती हैं तो आपके सासाथ पूरे परिवार में जिग्यासा होती हैं कि घरव में लड़का है या लड़की कुछ लोग यह पर सुझाओ दे सकते हैं कि आप में लड़का है या लड़की होने के लक्षन है ये दारनाय और मिठकपीडी धरपेदी जिग्यासर से उत्पन हुए खास का जिब स्कैनों पलब नहीं थे हलांके लक्षनों के माध्यम से सीचु के लिंक का अनुमान लगाना ये बविश्यवानी करना मज़ेदार है लेकिन वेग्यानिक परमानों की कमी के कारण इनी गंबीरता से नहीं लिया जाना चाहिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पर देजिए और वीडियो को लाइक पर देजिए आईए जानते हैं कुछ ऐसे लक्षनों के बारे में जिन से आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गरम में पल रहा शिशु लड़का है या लड़की अगर आपको सुपर कानुमबंभ नहीं हो रहा है तो यह संकेत आपके गरम में लड़का होने का अगर आपके हर्द्यागति यानिके heart rate 140 improvement से कम हो तो यह है संकेत आपके गरम में लड़का होने का है अगर आपके शरीर पर दाग दब्बे या मुहासे रही तवचा के साथ तो एक अच्छा स्वास्त है इस बात का संकेत है कि यह है आपके गरह में लड़का होने का संकेत है जबकि एक बच्ची मां की सुन्दरता को उधार लेती है जिससे उसकी तवचा क्ताब हो जाती है अगर मां की गरह में लड़का है तो उसके भी लंबेव और चमकतार बाल होंगे यदि आपको खटा या नमकीन काने की इच्छा होती है तो यह संकेत आपके गरह में लड़के का है यदि आपको मूट बदलने की संभावना कम है तो यह आपके गरह में लड़के होने का संकेत है करपवस्ता के दोरान यदि आपके मुत्र का रंग बदल जाता है और यदि यह गहरा दिखाई देता है तो यह आपके गरब में लड़के होने का संकेत है जब आप एक बच्चे को जनम देती हैं तो आपका दहिना स्थन बाएं स्थन से बड़ा होता है यदि आपके पैर बरफीले ठंडे हैं तो यह संकेत आपके गरब में पल रही लड़के होने का है जब आप एक लड़के को जनम देती हैं तो अतिरिक्त वजन ज्यादा तर पेट पर दिखाई देता है लेकिन जब आप एक लड़की को जनम देने वाली होती है तो वजन चहरे सहीद पूरे सरीर पर वित्रित होता है